हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम प्रियंका है और स्वागत है आपका मेरे channel cook and blog with Priyanka Sinha में। आज हम शेयर करेंगे आपके साथ पनीर तवा फ्राई की रेसिपी। बहुत टेस्टी ये बन के तैयार होता है। आप इसे स्टार्टर्स की तरह, स्नैक्स की तरह या फिर साइड डिश की तरह भी खा सकते हैं, या फिर आप इसे चावल, रोटी, पूरी, पराठे किसी के साथ भी खा सकते हैं। सबके साथ ये बहुत टेस्टी लगता है। तो एक बार वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। चलिए हम बनाते हैं पनीर तवा फ्राई। इसके लिए सबसे पहले पनीर को कट करके ले लेंगे और इसे मैरिनेट करना है। तो एक बाउल में डालेंगे दो चम्मच दही। ये दही ज़्यादा खट्टा नहीं है। एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर लेंगे, आधा चम्मच मिर्ची पाउडर लेंगे और आधा चम्मच धनिया पाउडर लेंगे। तो आधा चम्मच हम यहाँ पे धनिया पाउडर ले लिए हैं, आधा चम्मच गरम मसाला और आधा चम्मच जीरा पाउडर लेंगे। ये छोटी चम्मच है तो इसके लिए एक एक चम्मच हम ले लिए हैं। थोड़ा सा कसूरी मेथी को क्रश करके डाल लेंगे और अब इसमें हम डालेंगे नमक। ये थोड़ा सा नमक है, बस एक चौथाई चम्मच नमक ले लिए हैं और इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो पहले इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं, इसके बाद इसमें पनीर हम डालेंगे। तो यहाँ पे इसे अच्छे से मिला लिए हैं, अब पनीर डाल लेते हैं। पनीर डाल के इसे अच्छे से फिर से हमें मिलाना है। पूरे पनीर के ऊपर ये मसाले का कोटिंग अच्छे से हो जाए। पनीर आप अपने मनपसंद शेप में जैसे चाहे वैसे कट कर सकते हैं। हम यहाँ पे स्क्वायर शेप में कट किए हैं और अच्छे से इसे मिक्स करके ढक के हम दस से पंद्रह मिनट के लिए रख देंगे। तो यहाँ पे पंद्रह मिनट हो गया है हमको रखे हुए। तो चलिए अब इसे फ्राई करेंगे। गैस ऑन करके तवा चढ़ाएंगे, क्योंकि तवा फ्राई बना रहे हैं तो इसलिए हम तवा में बनाएंगे। अगर आपके पास आयरन का तवा है बड़ा तो आप ले सकते हैं। हम यहाँ पे नॉन स्टिक तवा लिए हैं और इसमें डालेंगे घी। आप वैसे ऑयल में भी बना सकते हैं, पर घी में बनाएंगे तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है, तो इसलिए हम यहाँ पे घी ले लिए हैं। घी गर्म हो जाएगा तो इसमें डालेंगे प्याज। दो मीडियम साइज के प्याज को महीन चॉप करके हम ले लेंगे और इसे अब फ्राई करना है। अच्छे से इसका कलर चेंज हो जाए तब तक हम इसे भून लेंगे। गैस का फ्लेम आप स्लो टू मीडियम रख सकते हैं। और यहाँ पे दो हरी मिर्ची, आधा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर लेंगे। साथ में इसे भी भून लेंगे। अदरक लहसुन का पेस्ट साथ में भुना जाएगा। और यहाँ पे आप देख सकते हैं प्याज का कलर चेंज हो गया है, ये अच्छे से भुना गया है। तो अब हम इसमें ऐड कर लेंगे सूखे मसाले। गैस का फ्लेम बिल्कुल स्लो कर दीजिए। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर और डेढ़ चम्मच हम यहाँ पे कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर ले रहे हैं। ये तीखा नहीं होता है।
और आधा चम्मच जीरा पाउडर, आधा चम्मच हम यहाँ पे फिर से गरम मसाला पाउडर, एक चौथाई चम्मच हम ब्लैक पेपर पाउडर डाले हैं। और इन मसालों को कुछ सेकंड के लिए बस भून लेंगे, ज़्यादा देर नहीं भूनेंगे, सूखे मसाले बहुत जल्दी जलने लगते हैं। तो थोड़ी देर बस इसे हम मिक्स करते हुए भून लेंगे। और अब यहाँ पे टमाटर ऐड कर लेंगे। दो टमाटर है ये मीडियम साइज़ के, इसे हम महीन चॉप कर लिए थे। टमाटर डालने के बाद यहीं पे हम इसमें नमक भी ऐड कर लेंगे। तो नमक पहले भी थोड़ा सा रखे हुए हैं, तो टेस्ट के अनुसार आप नमक डाल लीजिए। और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और थोड़ी देर के लिए हम कवर कर देंगे। कवर कर देने से टमाटर जल्दी सॉफ्ट हो जाएगा, जल्दी पक जाएगा, तो इसलिए थोड़ी देर के लिए इसे कवर करके पका लेते हैं। और यहाँ पे थोड़ी देर हम कवर कर दिए थे, टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो गया। और अब इसे ऐसे मैश करते हुए मिला लेंगे और मसाले को अच्छे से हम भून लेंगे। मसाला एकदम अच्छे से तेल छोड़ दे तब तक आप इसे भून लीजिए। और यहाँ पे आप देख सकते हैं मसाला हमारा बहुत अच्छे से भुना गया है, तेल छूट गया है, मसाले से तेल अलग दिखने लगा है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे शिमला मिर्च। दो शिमला मिर्च यहाँ पे हम लिए हैं, एक को महीन महीन चॉप किए हैं और एक को स्क्वायर शेप में चॉप किए हैं। आप चाहे तो दोनों को सेम शेप में चॉप करके डाल सकते हैं। हम यहाँ पे दोनों को अलग अलग शेप में चॉप करके डाले हैं और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। एक मिनट के लिए बस हम इसे मसाले में मिलाते हुए भून लेंगे। तो इसे मिक्स करते हुए एक मिनट के लिए भून लीजिए। गैस का फ्लेम हम यहाँ पे स्लो टू मीडियम रखे हुए हैं। और अब इसमें डाल लेंगे पनीर जो मैरिनेट करके रखे हुए हैं हम, तो पूरे पनीर को डाल लेंगे। और अब इसे हमें भूनना है, तो इसे चलाते हुए हम फ्राई करेंगे। पहले तो इसे अच्छे से हम मसाले में मिक्स करेंगे और इसके बाद थोड़ी देर आप इसे भून लीजिए। तो यहाँ पे करीब दो से ढाई मिनट हम इसे फ्राई कर लिए हैं खुले में। तो अब हम इसे कवर कर देंगे। थोड़ी देर आप इसे भून लीजिए, उसके बाद दो ढाई मिनट के लिए आप इसे कवर करके भी पका लीजिए। तो यहाँ पे थोड़ी देर के लिए हम इसे कवर कर देते हैं। कवर कर देने से सारे मसाले पनीर और शिमला मिर्च के अंदर अच्छे से आ जाएगा। तो यहाँ पे दो ढाई मिनट के लिए कवर करके भी हम इसे पका लिए हैं। और अब इसे फिर से थोड़ी देर फ्राई कर लेंगे, या आप इसे तब तक फ्राई कर लीजिए जब तक ये अच्छे से ड्राई ना हो जाए। तो आराम आराम से इसे पलटते हुए, इसके साइड को चेंज करते हुए हम खुले में थोड़ी देर भून लेंगे। बिना ढके थोड़ी देर इसे आप फ्राई कर लीजिए। और यहाँ पे paneer tawa fry हमारा पूरी तरह से तैयार है। लास्ट में हम इसमें डालेंगे कसूरी मेथी, थोड़ा सा क्रश करके।
थोड़ा सा धनिया पत्ता डालेंगे, थोड़ा सा नहीं थोड़ा ज़्यादा धनिया पत्ता डालेंगे, अगर आपको पसंद है तो ज़रूर डालिएगा। और ये रहा बटर, बटर थोड़ा ज़्यादा डालिएगा अगर आप खाते हैं तो। दो चम्मच के करीब ये बटर है भर के हम यहाँ पे डाल लिए हैं और इसे अच्छे से अब मिला लेंगे। बटर ज़रूर डालिएगा, अगर आपको बटर नहीं पसंद है तो घी भी डाल सकते हैं, घी से भी इसका टेस्ट बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा। इसे अच्छे से मिक्स करके थोड़ी देर के लिए हम कवर कर देते हैं। तो थोड़ी देर के लिए इसे कवर कर देते हैं और आप इसे अब सर्व कर सकते हैं। तो हम इसे सर्व कर लेते हैं। बहुत टेस्टी तवा फ्राई, पनीर तवा फ्राई हमारा बनके तैयार है। आप इसे स्नैक्स की तरह, स्टार्टर्स की तरह या साइड डिश की तरह, या आप इसे रोटी पूरी किसी के साथ भी खा सकते हैं। सबके साथ ये बहुत टेस्टी लगता है। आप इसे जैसे चाहे वैसे खा सकते हैं। बनाना बहुत आसान है, आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। यकीन है हमें ये रेसिपी आपको बहुत पसंद आएगा। तो अगर मेरा रेसिपी आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल का बटन प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा हर वीडियो आपके पास पहुंच सके। वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और अगर कुछ अच्छा नहीं लगे तो वो भी हमें ज़रूर बताइएगा, हम उसे सुधारने की पूरी कोशिश करेंगे। Thank you. मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक और अच्छी सी रेसिपी के साथ।